अलो फ्रेंड्स एम प्रोफेस तनमे गुरुकना थोन चलो स्टार्ट करते हैं नेक्स कोश्चन कोश्चन नमबर 23 विच आइस कोड इस फॉर अर्थक्वेक अनलेसिस तो दोस्तो आइस आइस कोड का नाम है आइस 1893 2016 तो यह कोड अभी रिवाइज हुआ है 2016 में उससे पहले कोड था इन 2002 और उससे पहले कोड ही नहीं था तो औरल में बच्चों को पूछते हैं तो उससे पहले क्यों नहीं था क्यूंकि इनिशली और्थक्वेक का ज्यादा डिजाइन के ओपर ज सवक जोनटेए 24 चेजोन फुक्रपा छेजोन फीशन फीजोन फाशेख वाम पर नूंबर के नंटी नीटीट में आहलेजीमि में सबंच और आपड फीश逌न के हुए क्याम मतलब प्सक्राव एकडम पर भाद आब का था हमें को बंच्टिंश के ढमें के अहां फुर्दों कि उसमें खिलारी गर्केक विलेज है वहाँ पे 38 सब्सक्राइब 1993 को अर्थक्वेक हुआ था अर्ली मॉर्लिंग चार बजे तो लेट वसेफ जोन कि अगें 2001 में गुजरात का जो कज भुजे रहे वहाँ पे अर्थक्वेक हुआ था तो इसके बाद जो हमारे साइन्टिस लोग उन्होंने डिसाट के कि नहीं कोई भी स्ट्रक्चर और कौनसा भी लोकें सेफ नहीं है तो उन्होंने जोन वन निकाल दिया भी तो अभी आपक देली डेली चाहँ अन्होंन फोर रिमालाय का एरिया या कजभुज एरिया या या कमस अन्हों पाई मतला भी डेंजरों होता है और पूने जोन 3 में आता तो अभी जोन वन नहीं है तो 2002 में यह कोड बनाया गाय था उसके बाद कि अगें 2005 में मुजाफराबाद है वहाँ यह अर्थक्विक हुआ पो चारे लोग भापी मल गाए थे एंड कंटिनेसली अर्थक्विक होते रहे थे तो फिर अगें 2016 में इसको रिवाइज किया को तो इसलिए गोर्णल में हम पूछ रहते हैं तो आपको पता हुआ चाहिए स्विस्टी के लिए आपको बता है एंड अ यहां पर अमेरिका है यहां पर यूरोपेयन कंट्रीज है यहां पर अफरीका है और बीच में क्या है पूरा ओशन है तो यह जो आफरीका और इंडियन प्लेट है इसे गाप आ रहा है मतलब शिफ्ट हो रहे है वेराज यहां पर जो इस काल्ट टेक्टोनिक बॉर्डर यहां पर हिमालाई की हाड बढ़ रही है और नॉलेज हमारा जो प्लेट है इंडियन प्लेट 40 mm पर यर शिफ्ट हो रहा है यह नॉलेज में क्यों बता है मैंने एंपिटेल का कोस किया था एडवांस अर्प्वेक का तो यह वहां पर मैंने सिखा इसलिए आपकी नॉलेज क पड़्वेक होते हैं यहमालेदरी जंगा की सो फूरा नॉलेचे दो यहां पर सबसे दर भी हो तैयों अर्प महालस्त्र सेट मी जो फॉल्द म हूंस की ड़सर वाय में फॉलल्ट है मतलब वहां पर नीच्छे को सबसे पहले देखते हैं तु की डाइम को कुआयक नहींआ तो इसलिए हमें earthquake में ज्यादा concern होना है and earthquake safe हमें design करने तो next question था पुनिया city comes under which zone so obviously that comes under zone 3 already ये दिया है कोड में तो आप देख सकते हो what is the role of importance factor तो जब हम उसका coefficient निकाल दे है एच जो formula उसमें आए का सबसे important रोले कि आप कौन से टाइप का विल्डिंग बांद रहे सब्सक्राइब तो इसको इंपोर्टन ज्यादा देना होता है then second product like commercial building offices रहें and third your residential building तो कोई important structure है तो design करते समय आपको यह important factor को द्यान देना है बहुत सारे factor ऐसे by G होगा that is related to your soil type then response reduction factor रहेगा यसे वह factor आपको ice code में देखने है ठीक है then next one is question number 26 what is different between single and multi-lead? अभी यह actually mechanical का part introduced किया पहले पार्ट नहीं था यह आपड़ेट यह dynamic analysis का पार्ट है single demand कोई तो एक यसा pendulum में उसको हमने इनिशल डिस्प्लेस किया तो एक particular angle के थूई वो डोटेट होगा so यहाँ पे only एक theta one अगर पता है तो हम निकाल सकते है multi-degree freedom में क्या होता है suppose आप एक मास एक दूसरा मास है तो यहाँ तो डिपेंडेंसी दो होते है दो यह दो से जाद होते है तो that is multi-degree of freedom simple concept बते है अगर आपका ground story building है and let's say this is three story building one तो यहाँ पे degree of freedom three होगा यहाँ पे degree of freedom one होगा हमें पता है A7 में हमने पढ़ा था degree of freedom kinematic and static degree of freedom and static dsdk that's it तो यहाँ पे तीन degree of freedom मतलब यहाँ पे तीन मोट से पा सकते है यहाँ पे एक ही मोट से पा सकता है and next बहुत बार आपको एक oral में पूछेंगे कि write down design step for retaining wall your water tank या flat slab तो simple आपको क्या करना है as usual given जूम करना है retaining wall रहेगा तो आपको depth of foundation निकालना होता है then उसके बाद उसका size निकालना है तो size के लिए simple trick बाता हूँ आपको size कैसे याद रखना है यह होगा total height h then हम पहले यह depth of base slab निकाल दे तोकी size निकाल दे then stem top stem bottom stem bottom हम निकालते by using that five cases and then we get width of field फिर से बाता हूँ पहले total height निकालो then depth of base slab निकालो then width निकालो then toky width निकालो then stem top and stem bottom आजूम करो and then you will get this width of hill like this way we have to design यह dimension होगा है उसके बाद हम उसका total weight निकाल दे then we check for overturning check for sliding maximum and minimum pressure P max maximum pressure should be less than Sbc क्योंकि वो safe bearing capacity कम होनो चाहिए तभी वो उसके ओपर stable रहेगा and P minimum should be greater than all with zero क्योंकि उसको एंटेंशन आना चाहिए यह exam में आपको यह check अगर ऐसा भी लिखो हो तो यह we get marks then उसके बाद उसको design करना है तो design करने सम पहले हम क्या करते है हम पहले टो लेते लें टो का भीट नीचे जाता है and earth pressure तो pressure निकाल देन भी find out bending moment bending moment बेंडिंग मोन विल गाता हम AST निकाल दे है एस्ट निकालने मां spacing निकाल दे then AST distribution निकाल दे and again उसका spacing and diagram so this is a simple sequence मतलब simple bending moment निकालो उसके लिए कितना स्टील लेगा वो निकालो उसका spacing निकालो then again distribution बादने के लिए AST distribution लगता है and again spacing लगा and again diameter diagram that's it again यह part repeat होगा for hill slab and stem also so वो complete अपका design again in flat slab also flat slab में generally हमें पता है there should be minimum 3 panels मतलब 3 side होनी चाहिए along suppose यह slab design करना है तो यहाँ पर 3 है यह आप भी 3 है तब ही design कर सब्सक्राइब आपका ऐसा है यहाँ आपका ऐसा है यह एक side 3 है लेकिन side 2 है तो you cannot design flats तो यह basic rule है already IS 456 में दिया है तो आप वो देख सकते हो then उसके coefficient निकला आप intermediate planner design कर रहे हो या end बला कर रहे हो तो उसका bending moment वो सब भारी होता है and then उसको design करना है that's it then थीक है तो इतने question so I think are you happy with this question अच्छे लगए तो definitely आपके friends को बता okay and मैंने बहुत सारे video बनाए regarding SD 1, SD 2 तो आप देख सकते हो thank you all the best